आप सभी लोग देख रहे होंगे कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है और आप सभी को मालूम होगा कि यूक्रेन में कई भारतीय लोग फंसे हुए हैं, जिनमें आप देखेंगे बड़ी संख्या में छात्र भी वहां रह रहे थे। उन्हें वहां से निकालने के लिए, सुरक्षित निकालने के लिए एक ऑपरेशन चलाया जा रहा है। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के ऑपरेशन जब भी चलाए जाते हैं तो उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग उसी ऑपरेशंस के बारे में विस्तार से बात करेंगे। एक बार आप लोग map को देख लीजिए, यूक्रेन को देख लीजिए, रूस को देख लीजिए और भारत को देख लीजिए आप लोग। तो देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे तो ये हमारा प्यारा भारत है और भारत यहाँ आप देखेंगे और यहाँ आप देखेंगे आपको यूरोप में यूक्रेन देखने को मिलेगा और यहीं आप देखेंगे आपको रूस देखने को मिलेगा। तो यूक्रेन की बात की जा रही है, ठीक है। यूक्रेन में जो भारतीय फंसे हुए हैं उन्हें निकालने की बात की जा रही है। तो हाल ही में हमारी भारत सरकार ने operation ganga, क्या है, operation ganga नाम से एक बहुआयामी पहल शुरू की हुई है और यूक्रेन से जो भारतीयों को सुरक्षित निकालने में सहायता हेतु एक समर्पित Twitter handle op op ganga helpline की घोषणा की हुई है। रूसी सेना द्वारा हाल ही में आपने देखा होगा हमलों हमलों का सिलसिला शुरू करने के बाद यूक्रेन में युद्ध छिड़ने के साथ ही रूस और यूक्रेन के बीच वर्तमान में तनाव तनाव और बढ़ गया है और इसका प्रभाव आप देखिए यूक्रेन में जो निवासी है, वहां के स्थानीय निवासियों या बाहर के लोग, उन पर काफी प्रभाव भी देखा जा रहा है। और इससे आप देखिए कई लोगों को चोट आ रही है, कई लोगों आप देखिए उसमें डेथ भी हुई है उनकी। एक छात्र की भी आपने अभी हाल ही में सुना होगा, भारतीय छात्र की भी गोली लगने से मौत हो चुकी है। और यह उन सभी भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए एक निकासी मिशन है जो वर्तमान में यूक्रेन में फंसे हुए हैं। और यूक्रेन में छात्रों समेत आप देखेंगे तो आपको बीस हजार भारतीय फंसे थे। कितना? बीस हजार। अब तक एयर इंडिया की तीन उड़ानों द्वारा यूक्रेन से नौ सौ से अधिक भारतीयों को सुरक्षित बाहर भारत वापस लाया गया है। कितना? नौ सौ। और आप समझ सकते हैं कि बीस हजार एक बड़ी जनसंख्या होती है। भारतीय निकासी उड़ानों में रोमानिया और हंगरी जैसे पड़ोसी देशों से संचालित हो रही हैं, वहां तक इन लोगों को लाया जा रहा है, वहां से भारत लाया जा रहा है। भारत सरकार द्वारा रोमानिया, हंगरी, पोलैंड और स्नो स्लोवाकिया की सीमाओं में फंसे भारतीयों को निकालने की सुविधा भी प्रदान की जा रही है। इससे पहले भी आप देखिए कई ऑपरेशन भारत सरकार ने चलाए हुए थे, तो इन ऑपरेशंस को भी याद रख सकते हैं।
operation ganga यह वर्तमान में यूक्रेन में फंसे सभी भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए एक निकासी मिशन है। हाल ही में रूसी सेना द्वारा हमलों की एक श्रृंखला शुरू करने के बाद यूक्रेन में युद्ध छिड़ने के साथ ही वर्तमान में रूस और यूक्रेन के बीच जो तनाव बढ़ रहा है, इसके कारण वहां से निकाल निकालने की व्यवस्था की जा रही है। फिर आप देखें कि वंदे भारत दो हज़ार बीस में चलाया गया था। कोरोना वायरस के कारण वैश्विक यात्रा पर प्रतिबंध होने से विदेश में फंसे भारतीय नागरिकों को वापस लाने हेतु वंदे भारत मिशन चलाया गया था। और इस मिशन के तहत कई चरणों में आप देखेंगे तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक लगभग साठ लाख भारतीयों को वापस लाया गया था। तो वंदे मातरम को भी आप लोग याद रखिएगा। ऑपरेशन समुद्र सेतु दो हज़ार बीस में चलाया गया था। यह कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान भारतीय नागरिकों को विदेशों से घर वापस लाने हेतु राष्ट्रीय प्रयास के हिस्से के रूप में एक सैन्य नौसैनिक अभ्यास था। ऑपरेशन समुद्र सेतु नौसैनिक अभियान था। इसके तहत आप देखेंगे उनतालीस सौ बानवे यानी कि तीन हजार नौ सौ बानवे भारतीय नागरिकों को समुद्र के रास्ते उनकी मातृभूमि में सफलतापूर्वक वापस लाया गया था। भारतीय नौसेना के जहाज जलास्त्र, लैंडिंग प्लेटफॉर्म डॉक और ऐरावत, शार्दुल तथा मगर लैंडिंग शिप टैंक ने इस ऑपरेशन में भाग लिया था, जो पचपन दिनों तक चला था। और इसमें आप देखेंगे समुद्र द्वारा तेईस हजार किलोमीटर से अधिक की यात्रा शामिल थी। फिर आप देखेंगे ब्रसेल्स से निकासी दो हज़ार सोलह में भी ये भी चर्चा में रहा था। मार्च दो हज़ार सोलह में बेल्जियम में जे, जेवेंटेम में ब्रसेल्स हवाई अड्डे पर तथा मध्य ब्रुसेल्स में मालवीक मेट्रो स्टेशन पर एक आतंकी आतंकवादी हमले की चपेट में आ गया था। और इसके तहत जेट एयरवेज की फ्लाइट ने अट्ठाईस क्रू मेंबर्स समेत कुल दो सौ बयालीस भारतीयों को भारत वापस लाया गया था। एक आपने देखा होगा ऑपरेशन राहत भी था, ये दो हज़ार पंद्रह में, वर्ष दो हज़ार पंद्रह की यमन संकट के दौरान भारतीय सशक्त बलों द्वारा शुरू किया गया था। ऑपरेशन राहत के अंतर्गत यमन से इकतालीस देशों के नौ सौ साठ विदेशी नागरिकों के साथ चार हजार छह सौ चालीस से अधिक भारतीय नागरिकों को निकाला गया था। यह अभियान वायु मार्ग और समुद्र मार्ग दोनों से संचालित किया गया था। फिर आपने सुना होगा एक ऑपरेशन मैत्री था, ये दो हज़ार पंद्रह में, वर्ष दो हज़ार पंद्रह में नेपाल में आए भूकंप में बचाव और राहत अभियान के रूप में ऑपरेशन मैत्री का संचालन भारत सरकार और भारतीय सशक्त बलों द्वारा किया गया था। भारतीय सशक्त बलों ने लगभग पांच हजार एक सौ अट्ठासी लोगों को निकाला था, जब जबकि लगभग आप देखेंगे सात सौ पचासी विदेशी पर्यटकों को पारगमन वीजा प्रदान किया था भारत सरकार ने। ठीक है, एक आपने देखा होगा ऑपरेशन सुरक्षित घर वापसी, ये दो हज़ार आप देखेंगे ग्यारह की बात है। इसे भारत सरकार ने छब्बीस जनवरी छब्बीस फरवरी दो हज़ार ग्यारह को लीबियाई गृह युद्ध में फंसे भारतीय नागरिकों को सुरक्षित वापसी के लिए शुरू किया था। इस ऑपरेशन में लगभग आप देखेंगे पंद्रह हजार नागरिकों को बचाया गया था और इसमें भारतीय नौसेना और एयर इंडिया द्वारा वायु मार्ग और समुद्री मार्ग दोनों का उपयोग किया गया था।
एक आप देखेंगे आपको ऑपरेशन सुकून दो हज़ार छह में चलाया गया था। ऑपरेशन सुकून एक अब दो हज़ार छह। ये जुलाई दो हज़ार छह में जैसे ही इजराइल और लेबनान में सैन्य संघर्ष शुरू हुआ था, उस समय आप देखेंगे भारत सरकार ने या भारत ने ऑपरेशन सुकून शुरू किया हुआ था और वहां फंसे हुए नागरिकों को बचाया था, जिसमें अब बेरूत स्लिप्ट स्लिप्ट के नाम से जाना जाता है। यह डनकर्क निकासी के बाद से सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास बचाव अभियान था। टास्क फोर्स ने उनतीस उन्नीस जुलाई और एक अगस्त दो हज़ार छह के बीच कुछ नेपाली और श्रीलंकाई नागरिकों समेत आप देखेंगे दो हज़ार दो सौ अस्सी लोगों को निकाला था। एक आप देखेंगे कुवैत एयरलिफ्ट उन्नीस सौ नब्बे में उन्नीस सौ नब्बे में जब सात सौ टैंकों से लैस एक कितना एक लाख इराकी सैनिकों ने कुवैत पर हमला कर दिया था, तब शाही और अति विशिष्ट व्यक्ति सऊदी अरब भाग गए थे। वहीं आम जनता के जीवन को जोखिम में डाला गया था। कुवैत में फंसे लोगों को आप देखेंगे एक लाख सत्तर हजार से अधिक भारतीय थे। भारत ने निकासी अभियान शुरू किया था जिसमें एक लाख सत्तर हजार से अधिक भारतीयों को एयरलिफ्ट किया और भारत वापस लाया था। तो इन सभी ऑपरेशंस को आप लोग याद रख सकते हैं। कई बार आपका क्या होता है कि आप देखेंगे कि प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछ लेता है, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। पढ़ते रहिए, स्टेट PCS में क्वेश्चंस आते रहते हैं, वनडे एग्जाम में भी क्वेश्चंस आते रहते हैं।